हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे पराठे। पराठे बहुत ही मेथी के पराठे बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसके लिए मेथी को आप वॉश कर लीजिए, बारीक बारीक कट कर लीजिए। हम इसमें डेढ़ कटोरी आटे के इस्तेमाल कर रहे हैं, साथ में हम ले रहे हैं हाफ़ कटोरी बेसन। आप इस तरीके से पराठा बनाएँगे ना, आपके पराठे बहुत ही सॉफ्टी और बहुत ही टेस्टी मिलेंगे। अब साथ में हम डालेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, एक चौथाई टीस्पून डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, साथ में हम डालेंगे इसी में चिल्ली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्च, साथ में ले लीजिए नमक, टेस्ट के रिकॉर्ड आप नमक ले सकते हैं। साथ ही डालेंगे एक से दो चम्मच के आसपास हम ऑयल ले रहे हैं। अब इसे हम मिक्स करेंगे और नॉर्मली एक पानी से एक डो बना लेंगे। जैसे हम आटे गूंदते हैं सेम सेम प्रोसेस इस्तेमाल करेंगे। थोड़ी सी सॉफ्ट डो लगा लेते हैं। इसमें पानी हमारे कितने इस्तेमाल होगी वो मैं आपको आगे बता दूँगी। अब इसमें हमारे देखिए पानी जो है ना कितनी इस्तेमाल हो रही है, क्योंकि हमें थोड़ी सॉफ्ट डो लगानी है। अभी हमारी पानी इसमें चार से पाँच टीस्पून के आसपास बच गई है। अब इसमें हम थोड़ी सी ऑयल लगाएँगे और इसे हम ढक करके रख देंगे ताकि ये आटे सॉफ्ट हो जाएँगे और अच्छे से रेस्ट पे रहेंगे। रखते हैं दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद इसे चेक कर लेंगे। बाकी के आटे आटे जो बची हुई है उसे हम बर्तन में इस्तेमाल करेंगे। अब रोटी की तरह एक लोई ले लेंगे, बिल्कुल रोटी जैसे हम बनाते हैं नॉर्मली पराठे बिल्कुल वैसे। अब इसे हम बर्तन में लपेट लेंगे और एक पराठे की शेप देंगे इसे। पहले हम गोल रोटी की बनाएँगे, फिर उसमें मैं तेल या फिर बटर घी आप लगा सकते हैं। उसके बाद हम इसे पराठे की शेप देंगे। आप लच्छेदार पराठा बनाना चाहते हैं तो आप वैसे बना सकते हैं, या फिर इस तरह से भी आप तवे पर सेक करके एक पराठा बना सकते हैं। अब इस तरह से ऑयल लगाएँगे, उसके बाद इस तरह से हम फोल्ड करेंगे, फिर से ऊपर से हम ऑयल या फिर घी या फिर बटर लगाएँगे और फिर से फोल्ड करेंगे। उसके बाद ये तीन कोन वाली हमारी पराठे हो जाएगी रेडी। तो चलिए इसे बेल लेते हैं। अब नॉर्मली हम इसी तरह बेल लेंगे और बेलने के बाद चलते हैं हम तवे पे सेक भी लेते हैं। ये देखिए हमारी तवे और सेक करके हमारे पराठे हो गई है रेडी। और ये पराठे जो हमारी बेसन और आटे वाली जो होती है, इसमें चटपटी सी कुछ मसाले भी डाली मैंने, आपने देखा। इस तरह से आप अगर मेथी के पराठे बना रहे हैं तो आपको बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। आप टिफ़िन, लंच या फिर कभी भी आप इसे खा सकते हैं। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक.